माइंडेस चैनल आप सभी का एक वार फिर से स्वागत करता है यहाँ पर आपको बताया जाता है कि कैसे आप एक किसी भी Android स्मार्टफोन को अनलॉक कर सकते हैं Miracle Box के थूरू, Without Tools के थूरू, कोई भी MTK फाइल हो, कोई भी जिप सेट हो आप Without Data को Loss की वे, Without Hard Reset, Without FRP आप इसको कर सकते हैं Offline Tools के तहद, यहाँ पर हम किसी भी Computer, किसी भी PC, किसी भी Internet का यूज नहीं करने वाला है तो कैसे यह सब किया जाते हैं, आप इस वीडियो में देखेंगे और नए हमारे चैनल पर तो आप लोगों से request है, कि पहले वीडियो को देख लें, कैसा content हम बनाते हैं और तब subscribe जूर सी कीजिए, क्योंकि आपके subscription से ही हमें benefit मिलती है पैसो के benefit नहीं मिलती है, दोस्तों यह मत समझना है वीडियो बनानी की सकती मिलती है, energy मिलती है कि कैसे हम आप लोगों के लिए और भी अच्छा content ला सके है तो चली जान लेते हैं किस तरीके से हम किसी भी Android smartphone को unlock कर सकते है आपको डरना नहीं है कि हमारे smartphone में SIM card नहीं है पैसे आपसे लेते हैं कि online पैसा है, दे दीजी online आपके पास internet हो का हम कर देंगा अरे भाईया, मत पढ़ना इन सब का चक्कर में, पैसे लेकर कभी किसी का भी काम online मत करवाना अगर वो trusted ना हो तो, किसी भी YouTuber पर विश्वास मत करना है कि आपका पैसा लेकर वो लोग unlock कर देंगे उससे अच्छा जब पैसा देना है तो फिर आप service center चल लो गयार ठीक है, local shopkeeper से दिखवा लो, वो लोग आपका कर देंगे बट कभी भी online के चक्कर में मत पढ़ना मेरे दोस्तों, वो आपको इस तरीके से motivate कर देंगे आपको या आपका पैसा लेकर फुर हो जाएंगे फिर आप कुछ नहीं कर पाओ offline tools बहुत सारे हैं, बहुत सारे यूटूबर इसको पर वीडियो बनाते हैं, सिर्फ मैं नहीं बहुत सारे यूटूबर है, offline ही आपका phone खुद unlock हो जाएगा, सिर्फ देखने की जो थे, वीडियो कैसे देखिए, उसको सीखिए, नहीं आपको सुझ में आते हैं, हमारी जामबल करके मैं दिखाऊंगा, emergency call पर चल जाना है, यहां पर आपको डायल करना है, एक emergency unique code, जो कि ये unique code आपको कहीं भी Google पर नहीं मिलने वाल है, ये सिब developers ही develop करते हैं, और within month ये change भी होता है, महीना में कभी दो बार, तीन बार, चार बार change करते रहते हैं, security purpose के लिए करे होंगे, जैसे कि फरवरी आने वाला है, तो आप चो है, इसको comment करके पूछ सकते हैं कि ये नया code क्या है, मैं नीचे आपको जूर reply कर दूँगा, फिलाल इसको आप call कर डिजी, one, two, three, four, five, six, seven, eight, eight time यहां पर हमने इसको call किया है, and then इन सारे numbers को आपको हटा देना है, ठीक यहां पर यूज करना है, और सबसाब पहला काम करना है, manual test, manual test में इस तरीके से आपको सबसे पहले इनके सभी sensor को start करना होगा, sensor start करने के लिए यहां पर देखिए charging test को उपर है sensor self test collaboration, और यहां पर आपको तीन sensor देखने को मिलेंगे, तीनो sensor को one by one start कर देना है, और ध्यान कि तीन में से दो pass होना बहुत जरूरी है, तभी आपका phone unlock होगा, लेकिन अगर आपका एक भी sensor यहां पर work कर रहा है, तो इन तीनों को complete कर सकता है, जिन लोग का दो complete है, उसके लिए बहुत अच्छा, तीन complete है बहुत अच्छा, लेकिन 85% case में देखा गया है, बहुत लोग का दो ही sensor work करता है, lock के situation है, अभी हमें क्या करना है, back कर लेना है, back करने के साथ हम इन सारे option को इस तरीके से scroll करके, reading reset complete indicator आपको last में मिलेगा, उसको यहां पर click कर देना है, and back, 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 फिर से back करना है, इस तरीके से वापस है, हम इस screen में चला है, and then यहां पर क्या करना है, क कि जैसे ही आप, जैसे ही आप, तीन चार सेकंड का समय आप लेंगे, आपका phone automatic unlock हो जाएगा, आपसे कोई भी password pattern पे नहीं पूछा जाएगा, यह बिल्कुल live example आपके सामने मैंने यहां पर दिखाया है, तो कैसा लगा यह video, आप हमें comments करके जो बताइएगा, और कोई दिक आपके साथ, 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